बॉडी लैंग्वेज यानी शारीरिक भाषा और आपका व्यक्तित्व। तीसरा दिन। सबसे पहले आप ये जानिए कि भावों, भावनाओं, विचारों और सूचनाओं के आदान प्रदान को संवाद कहा जाता है। संवाद के लिए जरूरत होती है भाषा की। दुनिया में अनेक प्रकार की भाषाएं हैं, जैसे हिंदी, अंग्रेजी, गुजराती, मराठी, बांग्ला, संस्कृत, उर्दू या विभिन्न प्रकार की सांकेतिक भाषाएं तथा संगीत की भाषा, कंप्यूटर की भाषा इत्यादि। संवाद सभी प्राणियों की स्वाभाविक आवश्यकता है, इसीलिए प्रकृति ने सभी प्राणियों को उनके गुणों और वातावरण के अनुरूप संवाद क्षमता प्रदान की है। परंतु मनुष्य को अन्य प्राणियों से अलग विशिष्ट संवाद क्षमता प्राप्त है। एक तो है शब्दों, संकेतों यानी किसी भाषा विशेष के माध्यम से, जिसे हम भाषा में शब्द संवाद कहते हैं। दूसरा है शब्द विहीन संवाद। इस शब्द विहीन संवाद व्यवस्था को ही शारीरिक भाषा या बॉडी लैंग्वेज कहते हैं। आजकल शारीरिक भाषा या बॉडी लैंग्वेज का प्रयोग मानव संसाधन विकास, व्यक्तित्व विकास तथा करियर के संबंध में विशेष उपयोगिता है। व्यक्तित्व को आकर्षक और प्रभावशाली बनाने में तथा करियर की सफलताओं में बॉडी लैंग्वेज की बहुत ही खास भूमिका रहती है। आइए जानते हैं कुछ शारीरिक भाषाओं की भाषा जो आपको स्वयं और दूसरों के व्यक्तित्व को पहचानने में मदद करेगी। सबसे पहले हम सुनने के तरीके के बारे में जानते हैं। सुनने का तरीका। कहते हैं बोलना एक कला है, परंतु सुनना उससे भी बड़ी कला है। एक कुशल वक्ता वही हो सकता है जिसमें सुनने का धैर्य हो। अक्सर हम बोलने वाले के ढंग को लेकर उसके व्यवहार एवं व्यक्तित्व निरीक्षण करने लगते हैं, और करें भी तो क्यों नहीं, क्योंकि बोलने वाले का ढंग उसके भीतर छुपे गुण, अवगुण तथा उसके मनोभावों को व्यक्त जो करता था। पर हैरानी की बात तो यह है कि सब बातें केवल बोलने वाले पर ही लागू नहीं होती, बल्कि सुनने वाले पर भी लागू होती हैं, क्योंकि आप कैसे किसी की बात को सुनते हैं, सुनने की मुद्रा, चेहरे के भाव आदि मात्र सुनने के ढंग से ही आपके बारे में सब कुछ पता लगाया जा सकता है कि आप किस प्रवृत्ति के हैं तथा आपका व्यवहार और व्यक्तित्व कैसा है। आंखें खोलकर सुनना। आपको सुनने वाला यदि आंखें खोलकर सुनता हो तो ऐसा व्यक्ति आत्मविश्वासी होता है, जरूरत से ज्यादा चौकन्ना रहता है। सुनने के साथ साथ आपकी बातों का निष्कर्ष एवं हल निकालने की भी कोशिश करता है। ऐसा व्यक्ति अपने निजी जीवन में दुखी रहता है, परंतु किसी के सामने जाहिर नहीं होने देना चाहता।
आपकी बातों के साथ साथ उसके मन में अपने विचार भी चलते रहते हैं। बात खत्म होने के बाद या तो ऐसे व्यक्ति लंबा चौड़ा भाषण देते हैं या चुप रह जाते हैं। ये सबकी सुन लेते हैं, लेकिन इनका ध्यान अपनी समस्याओं में उलझा रहता है। वैसे नए नए अनुभव प्राप्त करना इन्हें अच्छा लगता है। कहने वाले के दुख में ये ज़्यादा दिलचस्पी नहीं लेते, लेकिन दिखावा ऐसा करते हैं जैसे वे सुनाने वाले के दुखों से अच्छी तरह से वाकिफ हैं। स्वयं को समझकर समझना इनकी आदत होती है। दूसरी मुलाकात में यदि इनसे पूछा जाए कि पहले की सुनी बात आपको याद है, तो शायद ये उसे दोबारा बता भी ना पाए कि आपने क्या बताया था। आँखें बंद करके सुनना। जो व्यक्ति सामने वाले की बातों को आँख बंद करके सुनते हैं, ऐसे व्यक्ति संवेदनशील होने के साथ साथ भावुक भी होते हैं। किसी पर भी आसानी से यकीन कर लेते हैं। इनका मन साफ़ होता है, इसलिए हर एक की मदद करना इनकी आदत बन जाती है, जिसकी वजह से उन्हें कई बार धोखे भी मिलते हैं। ऐसे व्यक्ति अच्छे चिंतक, विचारक एवं दार्शनिक होते हैं। इनका सुनना केवल सुनना नहीं होता, बल्कि ये उचित सलाह एवं मार्गदर्शन भी देते हैं। ये या तो किसी की बात नहीं सुनते, अगर सुनते हैं तो बड़े अपने मन से सुनते हैं। ऐसे व्यक्ति अपनी धुन के पक्के होते हैं, अपनी सहूलत के हिसाब से ही कार्य करते हैं। अपनी वाणी द्वारा लोगों को सम्मोहित करना इन्हें खूब आता है। ऐसे व्यक्ति ध्यानी होने के साथ साथ ज्ञानी भी होते हैं तथा सामने वाले के मन में क्या चल रहा होता है ये भी भांप लेते हैं। आँख मिलाकर सुनना। जो लोग बोलने वाले की आँखों में या उसका चेहरा देखकर उसकी बात सुनते हैं, ऐसे व्यक्ति आत्मविश्वासी, दृढ़ व साहसी होते हैं। ऐसे व्यक्तियों से अपने मन की बात छुपाना मुश्किल होता है। ऐसे व्यक्तियों की आँखों में गजब की सम्मोहन शक्ति तथा व्यक्तित्व में अनोखा आकर्षण होता है। ये जिस काम को शुरू कर दें उसे पूरा करके ही दम लेते हैं। ऐसे व्यक्तियों में बदले और जलन की भावना भी देखी जा सकती है। अपनी सोच एवं निष्कर्ष पर इन्हें बहुत गर्व होता है। लोगों से संपर्क बढ़ाना इन्हें बेहद भाता है। तेज आवाज़ में बात करना व हंसना इनकी आदत होती है। ऐसे व्यक्ति हर किसी को अपना मित्र नहीं बनाते। आँखें झुकाकर सुनना। जो लोग किसी की बात आँखें झुकाकर या नीची करके सुनते हैं, ऐसे व्यक्ति नकारात्मक सोच वाले तथा निराशावादी प्रवृत्ति के होते हैं। जब वे बातें सुन रहे होते हैं तो बोलने वाले के साथ साथ उसकी बातों को सुनकर कल्पना जगत में खो जाते हैं और अपने हिसाब से उस स्थिति के चित्र खींचते रहते हैं। कई बार ये सामने वाले की बातों में इतना खो जाते हैं कि इन्हें वक्त का पता ही नहीं चलता। इनकी इस स्थिति से बोलने वाले को यह भ्रम होता है कि सुनने वाला बड़ी गंभीरता से सुन रहा है। ऐसे व्यक्तियों से यदि अचानक बीच में कुछ पूछ लिया जाए तो वो असमंजस में पड़ जाते हैं या फिर बातों को बीच बीच में टोक कर बोलने वाले से फिर दोहराने के लिए कहते हैं।
ऐसे व्यक्ति बहुत धीमी गति से कार्य करते हैं तथा कार्यों एवं मेहनत में विफल होने के बाद जल्द ही निराश हो जाते हैं। ऐसे व्यक्ति को सदा दूसरों, अपने या पराये से शिकायत रहती है तथा ये स्वयं को बदलने की बजाय दूसरों को बदलने में लगे रहते हैं। अपने दिल की बात ये अपने दिल में रखते हैं। इन्हें सदा ऐसे दोस्त की तलाश रहती है जो इनकी खामोशी को समझ सके। इनकी दुखती रग पर हाथ रखने की देर होती है कि ये फिर शुरू हो जाते हैं। सुनने के बाद बोलना। जो लोग बोलने वाले को अपनी बात कहने का पूरा मौका देते हैं तथा शांति से उनकी पूरी बात सुनकर ही बोलते हैं, ऐसे व्यक्ति सभ्य एवं धैर्यवान होते हैं। इनको जीवन का खास अनुभव होता है, जिसके आधार पर ये न केवल स्वयं सकारात्मक एवं ऊर्जावान बनते हैं, बल्कि अपने आसपास मौजूद लोगों को भी सरलता से परिउचित मार्ग पर ले आते हैं। ऐसे व्यक्ति दूरदर्शी तथा मेहनती होते हैं। जब तक इनका कार्य पूरा नहीं हो जाता, ये किसी को कानों कान खबर नहीं होने देते। समाज में कई लोगों के लिए ये मिसाल एवं आदर्श साबित होते हैं। ये जब बोलते हैं तो पूरे विश्वास के साथ बोलते हैं। झूठे, कपटी एवं दोगले लोगों से इन्हें सख्त नफरत होती है। यदि सामने वाला सच्चा हो तो ये उनका बड़े से बड़ा गुनाह भी माफ कर देते हैं। ऐसे व्यक्तियों की याददाश्त एवं समझने की शक्ति दोनों बहुत तेज होती है। सुनने के साथ साथ बीच में ही बोलना। ऐसे व्यक्ति सुनने के साथ साथ बीच में थोड़ा बहुत बोलते भी हैं। ऐसे व्यक्ति चतुर एवं सतर्क होते हैं। ये सरलता से किसी भी वस्तु, इंसान या परिणाम आदि से संतुष्ट नहीं होते। ऐसे व्यक्ति संघर्ष करने से नहीं घबराते, बल्कि इनका मानना है कि जितनी कठिन परीक्षा से वो गुजरते हैं, उतने ही परिपक्व होते चले जाते हैं। सामाजिक कार्यों में ये बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं। नृत्य, संगीत, चित्रकारी आदि कला में इनका रुझान होता है। इनका उत्साह ही इनका सब कुछ होता है। ऐसे व्यक्ति कोमल हृदय वाले होते हैं। ये चाहते हैं कि सामने वाला इन पर विश्वास अवश्य करे। ये जब तक सामने वाले का विश्वास नहीं जीत लेते, इन्हें चैन नहीं पड़ता। ये प्रेम, कला और ज्ञान आदि को बांटने में यकीन करते हैं। ऐसे व्यक्ति बोलने वाले के साथ साथ बीच बीच में इसलिए बोलते हैं ताकि उसे अपनी बात या दुख कहने में आसानी हो, उसे सुनने वाले को समझाने में ज्यादा मेहनत न करनी पड़े। ऐसे व्यक्ति अच्छे मनोवैज्ञानिक व अच्छे सलाहकार साबित होते हैं। सुनकर शांत रह जाना। ऐसे व्यक्ति जो बातचीत के बीच में तो क्या अंत में भी कुछ नहीं बोलते, अंतर्मुखी एवं रहस्यमयी होते हैं। इनको समझ पाना तथा इनके मन में क्या चल रहा है ये भांपना सरल नहीं होता। इनका जीवन संघर्षपूर्ण होता है, जिसकी वजह से ये या तो टूट जाते हैं या फिर जीवन के रहस्य को जानने समझने में लग जाते हैं और स्वयं को बहुत मजबूत बना लेते हैं।
ऐसे व्यक्ति अक्सर अपने आप को असहाय एवं तन्हा महसूस करते हैं। इनके अपने ही इनका आत्मविश्वास कम कर देते हैं, जिसकी वजह से ये न तो कोई निर्णय ले पाते हैं और न ही किसी दूसरे को उचित सलाह दे पाते हैं। इनकी बुद्धि एवं विचार बहुत ही प्रखर होते हैं। जब भी बोलते हैं तो बहुत ही नपातुला बोलते हैं। इनकी छोटी छोटी बातों में गहरा सार छुपा होता है। जब तक सामने वाला खुद न पूछे तब तक कुछ नहीं बोलते। यदि बोलने वाला तथा उसका विषय दोनों ही जब इन्हें रुचिकर नहीं लगते तब भी ये ऐसी मौन मुद्रा धारण कर लेते हैं जिससे सामने वाले को स्वतः ही ये समझ में आ जाता है कि सुनने वाला सुनना नहीं चाहता। सधी हुई मुद्रा में सुनना। ऐसे व्यक्ति जो किसी की बात एक ही मुद्रा में रहकर सुनना पसंद करते हैं, बहुत ही दयावान एवं धैर्यवान होते हैं। ये जीवन एवं संघर्षों को बहुत संजीदगी एवं वफादारी से लेते हैं। लापरवाह एवं गैर जिम्मेदार लोगों से इन्हें नफरत होती है। ऐसे व्यक्ति या तो कोई कार्य करते नहीं हैं, करते हैं तो बेहतरीन ढंग से करते हैं। ऐसा व्यक्ति न केवल आपको सुनता है बल्कि आपके साथ हमदर्दी भी रखता है। ऐसे व्यक्ति स्थिर विचार एवं एकाग्र चित्त वाले होते हैं। ये सामने वाले की बातें इतनी तल्लीनता से सुनते हैं कि अपनी सुध बुध तक भूल जाते हैं। ऐसे व्यक्तियों की वाणी मधुर होती है तथा ये एक अच्छे मार्गदर्शक एवं न्यायाधीश कहलाए जाते हैं। मुद्राएँ बदलकर सुनना। ऐसे व्यक्ति जो हिलते डुलते तथा अपनी मुद्रा बदल बदल कर बातें सुनते हैं, अस्थिर विचार एवं बेचैन प्रवृत्ति के होते हैं। ये स्वतंत्र विचारों वाले तथा घूमने के शौकीन होते हैं। अक्सर इनसे ये बात कहते हुए सुनी जा सकती है कि बिना परिवर्तन के जीवन नीरस एवं बेजान होता है। मुद्राएँ बदलकर सुनने वाला ये दर्शाता है कि उसे आप में, आपकी बातों में कोई दिलचस्पी नहीं या फिर आपकी बातें जरूरत से ज्यादा लंबी हो रही हैं, जो उसे बोर कर रही हैं। ऐसे व्यक्ति मनमौजी तथा चंचल होते हैं। किसी का दिल दुखाना या ना कहना उन्हें स्वयं में दुखदाई लगता है, इसलिए ये मुद्राएँ बदलते रहते हैं, स्वयं को कष्ट दे लेते हैं, परंतु सामने वाले को सुनते जरूर हैं। प्यार मोहब्बत से ऐसे व्यक्तियों से कोई भी कार्य करवाया जा सकता है। मुट्ठी बंद करके सुनना। जो व्यक्ति सुनते वक्त मुट्ठी बंद रखता है तो समझ लेना चाहिए कि वो सुनने वाले की भावनाओं एवं हालात के साथ बिना किसी मोह और स्वार्थ के जुड़ा है। ऐसे व्यक्ति भावुक और संवेदनशील होते हैं। सही समय पर यदि इन्हें सही मौका मिल जाए तो इनमें बहुत कुछ कर गुजरने की क्षमता होती है। गुस्सा या शीघ्र प्रतिक्रिया इनकी कई समस्याओं की जड़ होती है। सुनाने वाला जिन बातों को सुना रहा होता है, यह तत्काल महसूस भी करते हैं तथा उनसे प्रभावित भी होते हैं। चिंतित व उलझी मुद्रा। ऐसे व्यक्ति जो सुनते वक्त जरा भी सीधे नहीं बैठ सकते, आपस में हथेलियों को मसलते हैं, अंगुली चटकाते हैं, बालों में हाथ फेरते हैं, नाखून चबाते हैं, नाक कान में उंगली डालते रहते हैं, चिंतित स्वभाव के होते हैं। ऐसे व्यक्तियों का दिल कहीं तो दिमाग कहीं और रहता है।
ये खुद के जीवन में इतने ज्यादा उलझे होते हैं कि सामने वाले को सुनना ना के बराबर होता है। कई बार ऐसा भी होता है कि ऐसे व्यक्तियों के सामने वाला बोलता रहता है और ये कागज पर आड़ी तिरछी लकीरें खींचते रहते हैं जो इनकी तन्हाई व नीरसता को दर्शाती है। अपने आप को व्यस्त रखना तथा बहानों में उलझाए रखना इन्हें अच्छा लगता है। ऐसे व्यक्तियों को अक्सर अपनी मेहनत का वो परिणाम नहीं मिल पाता जितना कि वो हकदार होते हैं। बैठने का ढंग, चलना फिरना, उठना बैठना हर व्यक्ति की सामान्य क्रियाएं हैं। किसी भी व्यक्ति के बैठने के ढंग से आप उसके व्यक्तित्व के बारे में काफी कुछ जान सकते हैं। वैसे स्थान और परिस्थितियों के अनुसार व्यक्ति के बैठने के ढंग में परिवर्तन आ जाता है। फिर भी उसकी कुछ आदतें ऐसी होती हैं जिन्हें कि वो चाहकर भी नहीं बदल सकता और यही आदतें उसके जीवन, व्यवहार, व्यक्तित्व एवं मनोस्थिति के बारे में बहुत कुछ बता देती हैं। कैसे, आइए जानते हैं। सहारा लेकर सीधे बैठना। जब कोई व्यक्ति किसी दीवार, कुर्सी या किसी अन्य वस्तु के सहारे सीधा बैठता है तो ऐसा व्यक्ति चतुर और बुद्धिमान होता है। वो अपने समय का अच्छी तरह से उपयोग करता है। ऐसा व्यक्ति दिखने में भले ही कठोर हो, लेकिन भीतर से वो संवेदनशील होता है। ऐसे व्यक्ति अच्छे मार्गदर्शक, सलाहकार एवं न्याय करने वाले सिद्ध होते हैं। सीधे बैठना। जो व्यक्ति किसी वस्तु का सहारा लिए बिना सीधा बैठता है, आत्मविश्वासी तथा ऊर्जावान होता है। ऐसा व्यक्ति किताबी जानकारी से ज्यादा स्वयं के अनुभवों द्वारा ज्ञान की प्राप्ति करता है तथा उसी को महत्व देता है। ऐसे व्यक्ति समय के पाबंद एवं दृढ़ निश्चयी होते हैं। इनका जिद्दी स्वभाव कई बार इन्हें लाभ पहुंचाता है तो कई बार हानि भी पहुंचा देता है। ऐसे व्यक्तियों की इच्छा शक्ति प्रबल होती है तथा ये बोलने में भी माहिर होते हैं। ऐसे व्यक्ति किस्मत पर नहीं, स्वयं की मेहनत पर भरोसा करते हैं। आगे होकर बैठना। जो व्यक्ति किसी चीज का सहारा लिए बिना आगे होकर आधा अधूरा बैठता है, उसमें आत्मविश्वास की कमी होती है। कम समय एवं मेहनत से सब कुछ पाने की चाह इनमें प्रबल होती है। लड़ाई झगड़ा इन्हें पसंद नहीं होता। ऐसे व्यक्ति या तो दब्बू होते हैं या फिर बहुत ही हाजिर जवाब। झुककर बैठना। ऐसे व्यक्ति जो बिना पीठ सीधे किए पेट पर बल देकर कंधे व पीठ को झुकाकर बैठते हैं, महा आलसी होते हैं। ये अपनी बात कभी खुलकर नहीं कर पाते। संघर्षों एवं जिम्मेदारियों से ये दूर भागते हैं तथा भाग्य के सहारे स्वयं को छोड़ देना पसंद करते हैं। ऐसे व्यक्तियों को आसान कार्य के लिए भी दुगनी मेहनत करनी पड़ती है। ऐसे व्यक्तियों को चाहिए कि वो अपनी सोच को सकारात्मक तथा अपने भीतर आत्मविश्वास जगाएं। खुलकर बैठना। जो व्यक्ति अपनी टांगों यानी जांघों एवं हाथों को सटाकर या बांधकर बैठने के बजाय खोलकर या अलग अलग करके बैठते हैं। बहिर्मुखी, निडर एवं स्वच्छंद विचारों वाले होते हैं। ये किसी को ना तो बुरा कहते हैं और ना ही किसी का बुरा सोचते हैं। मज़ाक करना व बात बात पर दूसरों को हंसाना इनकी खास आदत होती है। ऐसे व्यक्ति ज्ञानी, कुशल वक्ता एवं अच्छे मित्र साबित होते हैं। ये दूसरों की मदद करने में हमेशा आगे आते हैं। इनका स्वभाव थोड़ा रोमांटिक होता है, इसलिए कई बार इन्हें बेवजह बदनामी का भी शिकार होना पड़ता है। सिमट कर बैठना, यानी कि क्रॉस मुद्रा में बैठना, अपनी दोनों टांगों यानी जांघों एवं हाथों को एक दूसरे के ऊपर चढ़ाकर या क्रॉस करके बैठना। ऐसे व्यक्ति अंतर्मुखी, संवेदनशील एवं कोमल स्वभाव के होते हैं। कई विषयों के जानकार तथा कई प्रतिभाओं के धनी होते हैं। हर छोटी बात को ये बड़ी संजीदगी से लेते हैं तथा गहन चिंतन के बाद ही किसी निर्णय पर पहुँचते हैं। ऐसे व्यक्ति स्वयं की इतनी चिंता नहीं करते जितना कि दूसरों की करते हैं। ऐसे व्यक्ति अच्छे कलाकार, साहित्यकार, विचारक और दार्शनिक सिद्ध होते हैं। ये भीड़ से अलग रहना पसंद करते हैं। रुपए पैसों से ज़्यादा इन्हें मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा की लालसा अधिक होती है। स्वयं का सहारा लेकर बैठना। जो व्यक्ति बैठते समय स्वयं के हाथों या कोहनी का सहारा लेना, जैसे ज़मीन पर हथेली से टेक लगाना, टेबल या जांघों पर कुहनी से सहारा लेना, गालों, चेहरे पर हथेली का सहारा आदि लेकर बैठते हैं, ऐसे व्यक्ति अपने आप को बहुत समझदार समझते हैं, लेकिन वास्तव में होते नहीं। ऐसे व्यक्तियों में आम इंसान से ज़्यादा काम वासना पाई जाती है। ऐसे व्यक्ति हमेशा दूसरों को अपनी ओर आकर्षित करने के प्रयास में रहते हैं। इनके कहने और करने में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। ऐसे व्यक्ति जिस काम को करने की ठान लेते हैं तो उसे पूरा करके ही दम लेते हैं। देखा गया है कि ऐसे व्यक्तियों को अपने जीवन में तन्हाई व निराशा का अत्यधिक सामना करना पड़ता है। घुटने मोड़कर बैठना। देखा गया है कि कुछ व्यक्ति मौका मिलते ही घुटनों को मोड़कर बैठ जाते हैं, चाहे वो ज़मीन पर बैठें या कुर्सी पर। ऐसे व्यक्ति अधिक परिश्रमी एवं महत्वाकांक्षी होते हैं। ये हर परिस्थिति का हंसकर सामना करते हैं। सभी लोगों से ये आसानी से घुल मिल जाते हैं। अपनी ऊर्जा तथा क्षमता से ज़्यादा काम करना इन्हें अच्छा लगता है। संकोची होने के कारण ये कई बार अपना गुस्सा दूसरों पर नहीं, बल्कि खुद पर ही निकालते हैं। इनके इरादे बुलंद और बुद्धि तेज होती है। ये अपनी योजनाओं को अपनी ज़रूरत के अनुसार बनाते हैं। सुख चैन की मुद्रा, यानी कि आलथी पालथी मारकर बैठना। ऐसे व्यक्ति बिना किसी शारीरिक तनाव और कसाव के शरीर को बिना कष्ट दिए सरल मुद्रा में बैठना पसंद करते हैं। हाथ, घुटने, गर्दन, पीठ आदि की स्थिति एवं आकार बनावटी नहीं, बल्कि सहज एवं स्वाभाविक होता है। ऐसा व्यक्ति निश्चित, संतुष्ट एवं शांत स्वभाव वाले होते हैं।
ऐसे व्यक्ति परिश्रमी, संघर्षरत एवं स्वाभिमानी होते हैं। अपने दृढ़ संकल्प के द्वारा ये अपना भविष्य निर्मित करते हैं। इनका क्रोध एवं हठी स्वभाव कई बार दिक्कत में डाल देता है। दूसरों का हित व मदद करना इन्हें अच्छा लगता है। ऐसे व्यक्ति संसार से ऊब कर आध्यात्म का मार्ग अपनाने की चाह रखते हैं। दुखी व चिंताग्रस्त मुद्रा। बैठने की कई मुद्राएँ ऐसी होती हैं जिनसे ये साफ़ पता चलता है कि व्यक्ति काफ़ी चिंतित या तनाव में है। जैसे दोनों हाथों की उंगलियों को एक दूसरे में फंसा कर बैठना, सिर या गर्दन के पीछे दोनों हाथों की हथेलियों को सहारा लेकर बैठना, बिना पलक झपकाए शरीर को बिना हिलाए देर तक एक ही मुद्रा में बैठना, सिर में या बालों में अंगुली फंसाकर बैठना, माथा पकड़कर नीची नज़र करके मुँह लटकाकर बैठना, दोनों हाथों से सिर पकड़कर बैठने की मुद्रा। ऐसे व्यक्ति की मानसिक स्थिति गंभीर एवं असंतुलित होती है। एक ही बात को दोहराना या फिर किसको कब क्या कहा था, क्यों कहा था, कहकर भूल जाना इनके स्वभाव में होता है। ऐसे व्यक्ति के अंदर जीवन को लेकर एक असुरक्षा का भाव होता है, जिसकी वजह से इनका आत्मविश्वास भी डगमगाने लगता है। इसीलिए ऐसे व्यक्ति जब भी बैठते हैं तो इनके हाथों में पेन, पेंसिल या अन्य कोई वस्तु अवश्य होती है या फिर गोद में तकिया लेकर बैठना इनकी आदत होती है। खाली बैठे बैठे उंगलियाँ चटकाना, नाक कान में उंगली डालना और खुद भूल जाना कि क्या कर रहे हैं, ऐसी इनकी आदत होती है। इनका रहन सहन, कपड़े लत्ते, रख रखाव आदि भी कुछ खास नहीं होता है। अपने शरीर एवं जीवन के प्रति लापरवाह होते हैं तथा आलस एवं नकारात्मक सोच के कारण कई बार अपना ही नुकसान कर बैठते हैं। गाल पर हाथ रखकर बैठना। ऐसे व्यक्ति अपने निर्णयों पर एक से अधिक बार विचार कर उसका आकलन करते हैं कि उन्होंने सही किया है या गलत। यदि कोई गलती हो गई है तो उसका निवारण किस प्रकार किया जाए। इस ढंग से बैठना यह प्रदर्शित करता है कि वो या तो अपना आकलन कर रहा है या अपने मन ही मन अपनी सराहना अथवा प्रशंसा कर रहा है और अपनी सफलता का जश्न मना रहा है। ऐसे लोगों की विशेषता है कि छोटे छोटे कार्यों छोटी छोटी बातों का सुनकर भूल जाते हैं अथवा उन पर ध्यान नहीं देते, अपनी वस्तुओं को संभाल कर नहीं रखते, इनका वातावरण सदैव अस्त व्यस्त रहता है। हाथ बाँध कर बैठना। दोनों हाथों एवं पैरों को बाँध कर बैठने वाले लोग आसानी से किसी बात से सहमत नहीं होते। छोटे मोटे तर्क इन्हें प्रभावित नहीं करते। अपने मन में जो निश्चय कर लेते हैं, प्रायः उसी पर अडिग रहते हैं। इनकी विचारधारा और उसूल इनके लिए सर्वोपरि होते हैं, जिनका पालन जीवन भर करते हैं। उपरोक्त गुण उन स्त्री पुरुषों पर लागू होते हैं जो नियमित रूप से इस मुद्रा का प्रयोग करते हैं। कभी कभी इस प्रकार की मुद्रा में बैठने का तात्पर्य है कि संबंधित स्त्री अथवा पुरुष मानसिक रूप से निर्णय ले चुका है और सामने वाला उसे कितना भी समझाए, वो डिगने वाला नहीं है।
ऐसे लोग विद्वान और बुद्धिमान तो होते ही हैं, अपने कार्य में भी पारंगत होते हैं। दूसरों को सलाह मशविरा देना, उनकी समस्याओं को सुलझाना इन्हें अच्छा लगता है। दिखावटी मुद्रा। ऐसे व्यक्ति अपने सामने बैठे व्यक्ति को ये दर्शाना चाहते हैं कि उनका पूरा ध्यान मानसिक और शारीरिक रूप से भी उन्हीं की ओर है। ऐसा प्रदर्शन करके वो सामने वाले का दिल जीतना चाहते हैं, उससे सहानुभूति भी प्रकट करते रहते हैं। इनकी खुली हथेलियां बताती हैं कि इन्होंने अपनी विचारधारा को स्वतंत्र छोड़ दिया है, परंतु मुड़ी हुई उंगलियां इस बात की चुगली करती हैं कि स्वयं को नियमित इस मुद्रा में बैठे रहने पर उनको अपनी मानसिकता पर अंकुश लगाना पड़ता है। ऐसे लोग प्रदर्शन प्रिय होते हैं। दूसरों को अपनी ओर आकर्षित करके रखना, मीठी मीठी बातें करना, बड़ी बड़ी गप्पें मारना इनकी आदत होती है। ऐसे लोग अंदर से कुछ व बाहर से कुछ और नजर आते हैं। इनसे बचने के लिए इनकी हरकतों पर नजर रखनी चाहिए। बात करने का ढंग। बातचीत करना एक कला है। इसमें शब्दों का, आवाज का और बोलने आदि के ढंग का भी बड़ा महत्व है। हम क्या बोलते हैं इसका तो महत्व है ही, परंतु हम कैसे बोलते हैं ये उससे भी ज्यादा महत्वपूर्ण है। हम किस तरह, किन शब्दों के साथ, किस स्वर में तथा किन इशारों आदि में बात करते हैं, सब हमारी मानसिकता के स्तर को दर्शाते हैं। वास्तव में हमारी आवाज, हमारी बातें तथा हमारी बात करने का ढंग वो सारे राज खोल देता है जिसे हम छुपाना चाहते हैं या फिर कहकर भी नहीं कह पाते। तेज स्वर में बोलना, तेज स्वर यानी कि ऊंचे स्वर में बात करना। ऐसे व्यक्ति खुले विचारों वाले, स्वच्छंद प्रवृत्ति के होते हैं। छोटी छोटी बातों पर गुस्सा आना और अपने ही विचारों को दूसरों पर थोपना इनके स्वभाव में होता है। दूसरों के काम में कमी निकालना इनकी आदत होती है। ऐसे व्यक्ति साफ सफाई के शौकीन, समय के पाबंद एवं मिलनसार स्वभाव के होते हैं। अपने निजी जीवन में ये अपने संबंधों एवं रिश्तों को लेकर चिंतित रहते हैं। धीमे स्वर में बोलना। ऐसे व्यक्ति अंतर्मुखी एवं कल्पनाशील होते हैं। गुमसुम और चुपचाप रहना इनकी आदत होती है। बड़ी मुश्किल से ये किसी को अपना दोस्त या हमराज बनाते हैं। आत्मविश्वास की कमी के कारण ये भीड़ वाले स्थान में स्वयं को असुरक्षित पाते हैं। कला के प्रति इनका विशेष रुझान होता है। ऐसे व्यक्ति आध्यात्मिक प्रवृत्ति वाले, चिंतन मनन करने वाले भी होते हैं। मध्यम स्वर में बोलना यानी कि न तो तेज स्वर में बोलना और न ही बेहद धीमे स्वर में बोलना। ऐसे व्यक्तियों की प्रवृत्ति, व्यवहार एवं व्यक्तित्व असंतुलित होता है। सही समय पर सही निर्णय करना या अवसर निकल जाने के बाद सोच विचार करना इनके स्वभाव में होता है। किसी बात पर हाँ या ना करने में इन्हें देर लगती है। अपने विश्वास को दृढ़ करने के लिए ये औरों की राय पर निर्भर रहते हैं।
आत्मविश्वास होते हुए भी इनका विश्वास शीघ्र डगमगाने लगता है। तेज गति से बोलना, जो व्यक्ति बिना विराम या अल्प विराम लगाए अपनी बात जल्दी जल्दी पूरी करते हैं, बहिर्मुखी एवं जल्दबाज प्रवृत्ति के होते हैं। कम समय में अधिक पाने की चाह सदा इनमें बनी रहती है। दूसरों की होड़ या नकल करना इन्हें पसंद नहीं होता। हंसमुख प्रवृत्ति के ये व्यक्ति अपने गम को छुपाने में माहिर होते हैं। बात को बढ़ा चढ़ाकर तथा समझाकर कहने में इन्हें बेहद आनंद मिलता है। धीमी गति से बोलना, ऐसे व्यक्तियों में आत्मविश्वास की कमी होती है, लेकिन धैर्य एवं सहनशीलता अधिक पाई जाती है। मन में विचारों की उथल पुथल लगी रहती है, ये बहुत संकोची होते हैं। इनका संकोच ही इनके जीवन में एकमात्र रुकावट है। ऐसे व्यक्ति कुछ कहने से पहले अच्छी तरह से सोचते हैं। दूसरों की भावनाओं का ये विशेष ख्याल रखते हैं। बनावटी स्वर में बात करना, जो व्यक्ति अपने होठों को बना बनाकर जरूरत से ज्यादा इतराकर बोलते हैं, ऐसे व्यक्ति व्यवहारिक एवं आकर्षक व्यक्तित्व वाले होते हैं। स्वयं को जरूरत से ज्यादा चालाक एवं समझदार समझते हैं। दिखावा करना तथा दूसरों की होड़ करना इन्हें अच्छा लगता है। दूसरों के काम में कमी निकालना इनके स्वभाव में होता है। कलात्मक एवं सृजनात्मक प्रवृत्ति के ये व्यक्ति अपने हर कार्य को अपने निराले ढंग से करते हैं। प्रशंसा एवं चापलूसी करने वाले इन्हें अच्छे लगते हैं। बोलते समय मुंह से झाग निकलना, ऐसे व्यक्ति में धैर्य की बेहद कमी होती है तथा ये बहुत उतावले होते हैं। ये दूसरों की बातों में आसानी से आ जाते हैं। बात को बढ़ा चढ़ाकर बताना, बेवजह अपनी राय देना इनके स्वभाव में शामिल होता है। आंखें मिलाकर बात करना, जो व्यक्ति आंखें मिलाकर और सिर उठाकर बात करते हैं, आत्मविश्वासी एवं महत्वाकांक्षी होते हैं। ऐसे व्यक्ति बोलने में निपुण तथा अपनी बातों से अपने काम निकलवाने में सक्षम होते हैं। सामने वाले के मन में क्या चल रहा है ये तुरंत भांप लेते हैं। कुछ कर गुजरने की चाह इनमें हद से ज्यादा होती है। ये वक्त के पाबंद होते हैं और वक्त की कद्र करते हैं। इधर उधर देखते हुए बात करना, ऐसे व्यक्तियों में इच्छा शक्ति की कमी होती है। इनके मन एवं विचारों में तालमेल न के बराबर होता है। ये अस्थिर विचारों वाले जल्दबाज प्रवृत्ति के होते हैं। ये कई कलाओं में प्रवीण होते हैं तथा अपना हुनर दिखाना और बिना मांगे सलाह देना इनके स्वभाव में शामिल होता है। आंखें झुकाकर बात करना, जो व्यक्ति आंखें झुकाकर या सिर झुकाकर बात करते हैं, संवेदनशील, नम्र स्वभाव वाले एवं शीतल प्रवृत्ति के होते हैं। इनमें हीन भावना हद से ज्यादा पाई जाती है, जिसकी वजह से ये अपनी बात खुलकर नहीं कह पाते। ऐसे व्यक्ति आदर्शवादी एवं अपने उसूलों पर चलने वाले होते हैं। ऐसे व्यक्ति यदि आलस्य का त्याग कर दें तो अपने जीवन में काफी कुछ कर सकते हैं।
बातचीत के दौरान हाथों को हिलाना। जो व्यक्ति बातचीत के दौरान जरूरत से ज्यादा हाथ हिलाते हैं, उनके आत्मविश्वास की कमी को दर्शाता है। ऐसे व्यक्ति बार बार एक ही बात दोहराते हैं। इनकी बातों में ज्यादा गहराई या अनुभव नहीं होता। ऐसे व्यक्ति हमेशा दूसरों को शिक्षा देने या उपदेश देने में लगे रहते हैं। दिखावा करने में ये निपुण होते हैं। हाथ या बांह पकड़कर बात करना। ऐसे व्यक्ति कोमल स्वभाव के होते हैं। इस तरह से बात करना सामने वाले के प्रति प्रेम एवं अधिकार की भावना को व्यक्त करता है। ऐसे व्यक्ति दयालु एवं संत प्रवृत्ति के होते हैं। प्यार और नफरत इनमें जरूरत से ज्यादा पाया जाता है। ये सामने वाले से अपनी बात मनवा कर ही दम लेते हैं। हाथ या उंगलियां मारकर बात करना। जो व्यक्ति बातचीत के दौरान सामने वाले को हाथ या उंगलियां मारकर बात करते हैं, ऐसे लोग असंतुष्ट एवं बेचैन प्रवृत्ति के होते हैं। इनको सदा ये शिकायत रहती है कि ये सबसे दुखी हैं, इनका दुख सबसे अलग है और इनकी तकलीफ को कोई नहीं समझता। ऐसे व्यक्ति सदा खोए खोए रहते हैं, अपनी ही बात कहकर स्वयं भूल जाते हैं कि कब, क्या, किससे कहा था। कोई इन्हें नजरअंदाज न करे, इसलिए ये सदा हाथ या उंगलियां मारकर बात करते हैं ताकि सामने वाला केवल इन्हीं की बात सुने। बातचीत के दौरान बालों में हाथ फेरना, खुजाना, कागज मोड़ना या कागज पर आकृतियां बनाना आदि मात्र असभ्यता ही नहीं बल्कि मानसिक असंतुलन को भी दर्शाता है। ऐसे व्यक्ति तन्हाई तथा अकेलेपन का शिकार होते हैं। देखा गया है कि ज्यादातर ये अपनी समस्याओं में उलझे रहते हैं। चलने के ढंग। किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व को उसकी चाल से भी जाना जा सकता है। किसी की चाल उसके भीतर छुपी हर अच्छाई, बुराई, गुण, अवगुण सभी का पूरा पूरा ब्यौरा देती है। जैसे मनुष्य कब खुश है, कब तनाव में है या कब किसी समस्या के बारे में गहन भाव से सोच रहा है। आइए जानते हैं चाल के कुछ तरीकों को जिनसे आप किसी भी व्यक्ति की पहचान कर सकते हैं। यदि कोई व्यक्ति अपने हाथों को बगल में बांधकर या सटाकर चलता है तो इसका मतलब यह है कि वो जरूरत से ज्यादा स्वाभिमानी तथा अपने उसूलों का पक्का है। ऐसे लोग अपने किए वादों पर दृढ़ रहते हैं। ये सुनते सबकी हैं, लेकिन करते अपने मन की हैं। यदि ये एक बात के पीछे पड़ जाएं तो उसकी तह तक पहुंचकर ही दम लेते हैं। यदि कोई व्यक्ति हाथ खोलकर हाथ हिलाते हुए चलता है तो इससे यह जाहिर होता है कि वह व्यक्ति बहुत ही संवेदनशील, आत्मनिर्भर तथा आत्मविश्वासी है। ऐसे व्यक्ति बिना किसी झिझक के हर एक से बात करते हैं। इनके भीतर कुछ कर गुजरने के लिए नए नए विचार जन्म लेते रहते हैं, जिन्हें ये पूरा करने में सफल होते हैं। झूठ और चालबाजी से इन्हें सख्त नफरत होती है। यदि किसी व्यक्ति के हाथ चलते वक्त खुले रहते हैं पर हिलते नहीं हैं, तो इससे ये पता चलता है कि वह व्यक्ति गंभीर है। इनके भीतर मस्तिष्क में सदा कोई ना कोई विचार चलता ही रहता है।
आत्मविश्वास की कमी के कारण ये ठीक समय पर ठीक नियोजन तथा निष्कर्ष में असमर्थ रहते हैं या फिर चूक जाते हैं। इन्हें अपनी जिंदगी में खोए खोए रहना भाता है। दूसरों की आलोचना तथा कार्य में कमी निकालना इनकी खास आदत होती है। यदि कोई व्यक्ति हाथ खोलकर चलता है और चलते समय उसके दोनों हाथों की मुट्ठियां बंद रहती हैं तो ये भीतर छुपी विभिन्न प्रतिभाओं को दर्शाता है। ऐसे लोग अपनी सक्रिय सोच के कारण देर सवेर जैसे तैसे अपने लक्ष्य तक पहुंच जाते हैं। इनके विचार, रहन सहन, आदतें, स्वभाव आदि आम आदमी से भिन्न होते हैं। इनके बोलने में एक चमत्कारिक शक्ति होती है जो लोगों को सरलता से शीघ्र ही आकर्षित कर लेती है। यदि कोई व्यक्ति चलते समय अपनी नजरें झुकाकर चलता है तो इससे यही पता चलता है कि इनके अंदर आत्मविश्वास तथा आत्मनियंत्रण की कमी है। ये लोगों से ज्यादा मिलना जुलना पसंद नहीं करते। ये अपनी स्वयं की काल्पनिक एवं सपनों की दुनिया में रहना पसंद करते हैं। इनके भीतर का आलस इन्हें कांतिहीन बनाता है। चिड़चिड़े स्वभाव के कारण ये बहुत कम लोगों से बात करते हैं तथा किसी से दिल की बात नहीं कह पाते और बातचीत के दौरान कम बोलना पसंद करते हैं। यदि चलते समय किसी व्यक्ति की आंखें तथा चेहरा ज्यादा ही इधर उधर हिलते रहते हों तो इससे ये पता चलता है कि ऐसे व्यक्ति हमेशा कुछ नया करने की कोशिश में लगे रहते हैं। इनके अंदर लोगों को जांचने तथा भांपने की कला बेहतर होती है। ये जरूरत से ज्यादा निडर, साहसी एवं आत्मविश्वासी होते हैं। ये अधिक ज्ञानी एवं जानकार भी होते हैं तथा उस ज्ञान को बढ़ाने एवं बनाए रखने के लिए जीवन में निरंतर खोज, परीक्षण तथा शोध करते रहते हैं। चलते समय किसी वस्तु आदि का उपयोग करना कई लोगों की आदत होती है। यदि कोई व्यक्ति इस श्रेणी में आता है तो इससे यही पता चलता है कि वो अपने आप में कितना अकेलापन एवं असुरक्षित महसूस करता है। ऐसे लोगों के लिए निजी जिंदगी में हमेशा किसी सहारे की खोज चलती रहती है। ये दोस्त बनाने तथा उनसे संपर्क बनाने में हिचकिचाते हैं और हर काम में नए बहाने तथा आसान रास्ता खोजते हैं। ये खाली हाथ जरा सी भी दूरी तय नहीं करते और हाथ में किसी सामान या वस्तु का होना जरूरी समझते हैं, जैसे पेंसिल, डायरी, किताब वगैरह। ये सब व्यक्ति के अंदर छुपी घबराहट, जल्दबाजी तथा विचारों में असंतुलन के साथ साथ आत्मविश्वास की कमी तथा मानसिक कमजोरी को दर्शाता है। तेज गति से चलने वाले व्यक्ति बहुत ही चुस्त व फुर्तीले होते हैं। ये अपने जीवन का लक्ष्य पहले से ही निर्धारित करते हैं। धैर्य की कमी व प्रतिस्पर्धा का भाव इनको नुकसान पहुंचाता है। ऐसे लोग अपनी मेहनत तथा बुद्धि पर विश्वास रखते हैं तथा अपने सभी कार्य स्वयं ही निपटाने की कोशिश करते हैं। जिद्दी एवं हठी होना इनको कई बार लाभ पहुंचाते हैं तो कई बार स्वयं की हानि का कारण भी बनते हैं। इनकी दृष्टि तेज तथा चित्त एकाग्र रहता है। भीड़ से हटकर कुछ नया काम करने की कोशिश सदा इन्हें ऊर्जावान बनाए रखती है।
मध्यम गति से चलने वाले व्यक्ति संतुलित स्वभाव के होते हैं। ये अपने जीवन के निर्णय धैर्य से सोच समझकर करते हैं। औपचारिकताएँ इन्हें अच्छी लगती हैं। ये या तो एकदम लापरवाह होते हैं या ज़रूरत से ज़्यादा परवाह करते हैं। ये जितने व्यवहारिक होते हैं, उतने ही संवेदनशील भी होते हैं। ये जीवन में एक साथ कई कार्य निपटाने का सामर्थ्य रखते हैं। कई कलाओं की प्रतिभा एवं कई विषयों पर जानकारी इन्हें कई बार फ़ायदे तथा नुकसान का भागी बनाती है। कम समय में मेहनत से ज़्यादा पाने की तीव्र इच्छा हमेशा लगी रहती है। धीमी गति से चलने वाले व्यक्ति नीरस, निस्तेज तथा महाआलसी होते हैं। आत्मविश्वास की कमी इनकी हर असफलता का कारण होती है। ऐसे लोग अन्य लोगों के कहे अनुसार अपना लक्ष्य चुनते हैं तथा अपनी धारणाएँ बनाते हैं। हर चीज़ को गहराई से देखना, चिंतन मनन द्वारा विश्लेषण करना इन्हें खूब भाता है। इनकी प्रवृत्ति काव्यात्मक एवं रचनात्मक होती है। धैर्य इनको व्यावसायिक कम, आध्यात्मिक ज़्यादा बनाता है। इन्हें लिखने पढ़ने का शौक होता है, कई विषयों के जानकार तथा विशेषज्ञ होते हैं। ये अच्छे कलाकार भी साबित होते हैं। जो लोग पैर को ज़ोर से रखते हैं, यानी एड़ी को ज़ोर से दबाकर आवाज़ करते हुए चलते हैं, बहुत ही जिद्दी तथा अभिमानी होते हैं। उनका ये स्वाभिमान झूठा एवं निरर्थक होता है। अपने बारे में सुनना तथा सबके बीच आकर्षण का केंद्र बनना इन्हें अच्छा लगता है। अपने काम का दिखावा तथा ज़रूरत से ज़्यादा ऊँचे स्वर में बात करना इन्हें शोभा नहीं देता। ऐसा व्यवहार इन्हें महँगा भी पड़ सकता है। पैर, तलवे व एड़ी को ज़मीन से रगड़कर बिना उठाए चलना, ऐसे लोग दरिद्र तथा आलसी होते हैं। ये बिना किसी परिवर्तन और लक्ष्य निर्धारण के जीना पसंद करते हैं। ये भाग्य के सहारे जीने वाले कंजूस प्रवृत्ति के होते हैं। इनकी चाल की तरह इनकी ज़िंदगी भी यूँ ही घिसटती रहती है। ठक ठक की आवाज़ करके चलने वाला व्यक्ति अपने अंतर्मन की किसी न किसी कमज़ोरी पर सदा काबू पाने की चेष्टा में लगा रहता है अथवा अपने भीतर की ऊर्जा शक्ति को बरकरार रखने के लिए ऐसा करता है। ऐसे व्यक्ति आसानी से हार नहीं मानते। ये ना तो किसी के सोचने की परवाह करते हैं और ना ही किसी किस्म की चिंता। स्वाभिमान ही इनका सब कुछ होता है। पढ़ने के ढंग, जिस तरह लिखने और बोलने का तरीका हमारे भीतर छुपे गुण, अवगुण, कला, प्रतिभा, व्यक्तित्व, व्यवहार तथा आत्मविश्वास आदि को दर्शाता है, ठीक उसी तरह हमारे पढ़ने के ढंग भी हमारे व्यक्तित्व, व्यवहार एवं मानसिक स्थिति आदि को परिभाषित करते हैं। आइए जानते हैं कि क्या कहता है आपके पढ़ने का ढंग। बोल बोल कर पढ़ना, यानी स्वर के माध्यम से शब्दों को आवाज़ द्वारा उच्चारित करना। ऐसे व्यक्ति कहने को आत्मविश्वासी होते हैं, परंतु उनके अंदर कहीं ना कहीं असुरक्षा का भाव भी बना रहता है।
ऐसे व्यक्ति स्वयं को सबसे समझदार समझते हैं, जिसकी वजह से उन्हें कई बार मुंह की खानी पड़ती है। ऐसे व्यक्ति दिल के साफ होते हैं, इसी वजह से ये अपने दिल की बातें सबको बता देते हैं, जिसकी वजह से उन्हें अपने संबंधों एवं प्यार आदि में नुकसान उठाना पड़ता है। चुपचाप पढ़ना यानी मन ही मन बिना आवाज या शोर के पढ़ना। ऐसे व्यक्ति गंभीर एवं संवेदनशील स्वभाव के होते हैं। इनकी बातों एवं अनुभवों में वजन होता है। ये वक्त के पाबंद तथा जिम्मेदारियों को निभाने वाले होते हैं। मनचाहा जीवन या परिणाम इन्हें इच्छानुसार नहीं मिलता। ऐसे व्यक्ति अपनी बातों एवं महत्वाकांक्षाओं को हर एक के आगे जाहिर नहीं करते, न ही सरलता से यार दोस्त बनाते हैं। दूसरों के प्रति करुणा, सेवा भाव तथा बुजुर्गों एवं गुरुओं के प्रति श्रद्धा भाव इनके स्वभाव का अहम हिस्सा होता है। जब तक इनके कार्य पूरे नहीं हो जाते तब तक ये अपनी योजनाएं किसी को नहीं बताते। दोनों तरह से पढ़ना यानी कभी बोलकर पढ़ना तो कभी चुपचाप पढ़ना। ऐसे व्यक्ति मूडी, अस्थिर, स्वच्छंद, चंचल स्वभाव, अपनी धुन के पक्के एवं मस्त होते हैं। छोटे मोटे दुख या उतार चढ़ाव इन्हें प्रभावित नहीं करते। जहां जाते हैं वहां अपनी छाप छोड़कर आते हैं। दूसरों को हंसाना, खुश रखना इन्हें अच्छा लगता है। ऐसे व्यक्ति अच्छे सलाहकार एवं साहित्यकार भी होते हैं। जीवन में संतुलन एवं शांति की प्रबल इच्छा होती है। इनका जिज्ञासु स्वभाव इन्हें सदा ऊर्जावान तथा मानसिक एवं शारीरिक रूप से स्वस्थ रखता है। शुरू से अंत तक पढ़ना, किसी भी पुस्तक को शुरू से अंत तक पढ़ना। ऐसे व्यक्ति धैर्य रखने वाले और शांत स्वभाव के होते हैं। कोई भी अधूरी चीज इन्हें अच्छी नहीं लगती। ऐसे व्यक्ति ज्ञानी एवं शोधकर्ता होते हैं। जिंदगी को बहुमूल्य समझते हैं और समय का सदुपयोग करते हुए सदा अपने कार्य को शुरू करते हैं तथा उसे संपन्न करके ही चैन लेते हैं। इन्हें जैसा जीवन मिलता है ये उससे संतुष्ट रहते हैं तथा अपनी संस्कृति, रीति रिवाज, सभ्यता एवं धरोहर आदि से जुड़े रहने की कोशिश करते हैं। अंत से शुरू तक पढ़ना। ऐसे व्यक्ति जब भी कुछ पढ़ने के लिए उठाते हैं तो आखिर के पन्ने से पढ़ना शुरू या पृष्ठ उलटना शुरू करते हैं। ऐसे व्यक्ति अशांत एवं जल्दबाज किस्म के होते हैं। ये दुनिया को अपने ढंग से देखते हैं तथा औरों को भी बदलने की हठ में लगे रहते हैं। कई बार इनकी लापरवाही एवं गैर जिम्मेदारी इन्हीं के ऊपर भारी पड़ जाती है। बीच बीच से पढ़ना। ऐसे व्यक्ति जो किताब को बीच बीच में से छोड़ छोड़कर पढ़ते हैं या केवल मोटी मोटी हेडिंग पढ़ते हैं, अपने आप को जरूरत से ज्यादा समझदार एवं चालाक समझते हैं। ऐसे व्यक्ति बातूनी होते हैं। जब तक ये अपने दिल की बात किसी से नहीं कह लेते इन्हें चैन नहीं मिलता। बिना सोचे समझे बोलना तथा बिना मांगे राय देने की आदत कई बार इन्हें हंसी का पात्र बना देती है।
जल्दी जल्दी पढ़ना। ऐसे व्यक्ति जो किसी भी लेख या किताब को जल्दी जल्दी पढ़ते हैं, जल्दबाज होने के साथ साथ विद्वान भी होते हैं। इनका मन एकाग्र होता है तथा तथा किसी भी चीज को समझने एवं ग्रहण करने की क्षमता इनमें आम लोगों से ज्यादा होती है। इनके अंदर कई छुपे हुए गुण होते हैं जिनका इन्हें खुद आभास नहीं होता। धीरे धीरे पढ़ना यानी मंद गति से पढ़ना। ऐसे व्यक्ति थोड़े से आलसी प्रवृत्ति के होते हैं। ये जीवन में हर कदम फूंक फूंक कर रखते हैं। जीवन को कैसे उपयोगी बनाया जाए, ये कला इन्हें खूब आती है। शांत स्वभाव के ऐसे व्यक्ति धैर्यवान तथा एकांत प्रिय होते हैं। पढ़ते पढ़ते खो जाना। ऐसे व्यक्ति कल्पनाशील प्रवृत्ति के तुलनात्मक विचारधारा वाले होते हैं। सदा अपने वर्तमान को बीते पलों में तौलते रहते हैं। इन्हें सदा दुख घेरे रहते हैं, जिसके जिम्मेदार ये स्वयं होते हैं। संबंधों में शक करना या छानबीन करना इनकी आदत होती है। पढ़ते पढ़ते नींद आना। ऐसे व्यक्ति आलसी किस्म के होते हैं। जीवन के प्रति इनका नजरिया निराशापूर्ण होता है। ऐसे व्यक्ति जिम्मेदारियों से दूर भागते हैं तथा अपनी गलतियों के लिए दूसरों को दोषी ठहराते हैं। गलतियां या अशुद्धियां निकालना। ऐसे व्यक्ति जो पढ़ने के साथ साथ संबंधित लेख में कमी या त्रुटियां ज्यादा निकालते हैं, ऐसे लोग अपने आप को जरूरत से ज्यादा समझदार एवं विद्वान समझते हैं। ये अपने से ज्यादा दूसरों के जीवन में दखल देते हैं। आत्मविश्वास के लिए पढ़ना। ऐसे व्यक्ति संसार की कम, स्वयं के विकास की ओर ज्यादा ध्यान देते हैं। ये शांत स्वभाव वाले, निर्मल चित्त एवं मृदुभाषी होते हैं। इनके हर कार्य में आध्यात्मिक पुट होता है। जिस तरह ये हर चीज या विषय वस्तु को नहीं पढ़ते या उनकी ओर आकृष्ट नहीं होते, उसी तरह जीवन में भी वस्तुओं, मित्रों एवं आहार विहार का भी सोच समझकर चयन करते हैं। ये जो भी पढ़ते हैं फिर स्वयं के जीवन में उतारते हैं। उनका पढ़ना मात्र ज्ञान अर्जन के लिए ही नहीं होता, बल्कि आत्म परिवर्तन के लिए भी होता है। एक एक अक्षर को पढ़ने के बाद उसकी तह तक जाना उनके स्वभाव में होता है। यह एक अच्छे मार्गदर्शक एवं सलाहकार होते हैं।